नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित Digital shiksha पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए शुरुआत करते हैं अपने session the daily current affair पर। यह जो सेशन है वन लाइनर है और बेहद ही महत्वपूर्ण सेशन है, जो आपसे इस सेशन में प्रतियोगी परीक्षाओं में एक न एक प्रश्न अवश्य ही पूछा जाएगा। यहाँ पे हमने टॉप मोस्ट महत्वपूर्ण प्रश्न लिए हैं, इसलिए आप इस सेशन को पूरा देखिए। यदि आपको सेशन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिएगा, आपसे सबसे पहले पूछा गया है कि बताइए भैया कि कौन सा राज्य भारत का पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक स्थापित करेगा। आप बताएंगे भैया कि उत्तराखंड, यानी कि भारत का उत्तराखंड वह राज्य है जो भारत का पहला कैसा सरकारी, याद रखिएगा सरकारी मदर मिल्क बैंक स्थापित करेगा। कौन करेगा? उत्तराखंड करेगा। याद रखिएगा, साथ साथ बोलिएगा कि उत्तराखंड भारत का वह पहला राज्य है जो सरकारी मदर मिल्क बैंक स्थापित करेगा। याद रखिएगा कौन सा, कि उत्तराखंड वह राज्य है। चलिए आगे के ऊपर चर्चा करते हैं। देखिएगा आगे आपसे दूसरे प्रश्न में कहा गया है कि दुनिया का दूसरा, दुनिया का दूसरा मजबूत टेलीकॉम ब्रांड कौन बना है? तो आप बताएंगे भैया कि रिलायंस जियो। रिलायंस जियो दुनिया का दूसरा सबसे मजबूत टेलीकॉम ब्रांड बना है। याद रखिएगा कौन सा, तो रिलायंस जियो दुनिया का दूसरा सबसे मजबूत टेलीकॉम ब्रांड बना है। याद रखिएगा जो भारत से संबंधित है। ठीक है, आइए देखते हैं तीसरे नंबर पर आईएमएफ का क्वेश्चन है। तो आईएमएफ के अनुसार किस देश में 2023 में वैश्विक विकास में 15% योगदान देने की क्षमता है? तो वह एक, एक ही देश है, और वह देश कौन है? तो वह भारत है। यानी कि भारत आईएमएफ के अनुसार 2023 में वैश्विक विकास में 15% योगदान देने की क्षमता रखता है, तो भारत वह देश है। याद रखिएगा, भारत वह देश है जो आईएमएफ के अनुसार 2023 में वैश्विक विकास में 15% योगदान देने की क्षमता रखता है। बोलते चलिएगा कि भारत कौन सा देश, भारत आईएमएफ के अनुसार वैश्विक विकास में 15% योगदान देने की क्षमता रखता है। यह सारे की सारे क्वेश्चन बेहद ही महत्वपूर्ण हैं, बेहद महत्वपूर्ण सेशन है। सेशन को पूरा पूरा जरूर देखिएगा। यदि आपको सेशन पसंद आए तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा युद्धाभ्यास से है। युद्धाभ्यास जो आपसे किसी ना किसी परीक्षा में ssc, रेलवे, जितनी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं वनडे वाले, उनमें आपसे एक नए क्वेश्चन युद्धाभ्यास से पूछा जाता है। तो बताइए कि भारतीय वायुसेना ने किस देश में सिंसु मैत्री अभ्यास किया है, किस देश के साथ किया है? आप बताएंगे भैया कि जापान। जापान वह देश है जिसके साथ भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स ने कौन सा सिंसु मैत्री अभ्यास किया है।
अगर आपसे पूछा जाए कि सिंसु मैत्री अभ्यास किसने किया है तो आप बताएँगे भैया इंडियन एयरफोर्स ने, यानी कि भारतीय वायुसेना ने। और भारतीय वायुसेना ने सिंसु मैत्री अभ्यास किस देश के साथ किया है, आप बताएँगे भैया कि जापान, जो जापान की जो वायुसेना है उसके साथ किया है, यानी कि जापान देश के साथ किया है, यानी कि जापान देश की वायुसेना के साथ किया है, याद रखिएगा। आगे, आगे चलते हैं। देखिए नेशनल सिक्योरिटी डे अगर आपसे पूछा जाए, बताइए भैया कि जो 4 मार्च को कौन सा दिन मनाया जाता है, तो आप बताएँगे भैया कि जो 4 मार्च होती है उस दिन नेशनल सिक्योरिटी डे मनाया जाता है। कौन सा, याद रखिए national security day. National security day कब मनाया जाता है, आप बताएँगे 4 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो 4 मार्च को नेशनल सिक्योरिटी डे मनाया जाता है। ठीक है, देखिए बेहद ही एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है कौन सा दिन कब मनाया जाता है। बताइएगा कमेंट करके कि भारतीय हिंदी जो राष्ट्रीय हिंदी दिवस है वो कब मनाया जाता है। ठीक है, अब देखिएगा कि सबसे बड़ी विदेशी एयरलाइन के रूप में कौन सी एयरलाइन उभरी है, बताइए। एमिरेट्स एयरलाइन जो है, इतना महत्वपूर्ण प्रश्न है नहीं है कि देखिए अगर आप ये भूल भी जाए तो कोई बात नहीं कि एमिरेट्स जो एयरलाइन है वो हाल ही में सबसे बड़ी विदेशी एयरलाइंस के रूप में उभरी है। चलिए आगे देखते हैं, इतना महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है ये। ये देखिए बेहद ही महत्वपूर्ण है, एनटीपीसी से संबंधित है। किस कंपनी ने हाल ही में भारत का पहला एयर कूल्ड कंडेंसर, जो कंडेंसर होता है वो चालू किया है, बताइएगा। एयर कूल्ड कंडेंसर किसने चालू किया है, वह कौन सी कंपनी है, तो आप बताएँगे भैया कि एनटीपीसी। एनटीपीसी वह कंपनी है। किस कंपनी ने, तो बताएँगे एनटीपीसी ने। क्या चालू किया है, तो एयर कूल्ड कंडेंसर चालू किया है। ठीक है, किसने, एयर कूल्ड कंडीशन जो कंडेंसर है, सॉरी कंडेंसर है, एयर कूल्ड कंडेंसर किसने, एनटीपीसी ने। और एनटीपीसी की कहाँ की एनटीपीसी, तो बताएँगे झारखंड की, याद रखिएगा। जो झारखंड की जो शाखा है, झारखंड में एनटीपीसी की जो शाखा है उसने एयर कूल्ड कंडेंसर चालू किया है। किसने, एनटीपीसी ने। ठीक है, याद रखिएगा, बेहद ही महत्वपूर्ण है। आइए आगे देखते हैं। देखिएगा अभी आपसे क्वेश्चन नंबर एट में यानी कि आठ में पूछा गया है कि संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार किस देश में तिरासी पॉइंट सात परसेंट यूरेनियम के कण पाए गए हैं, बताइएगा। तो आप वह देश है ईरान। ईरान वह देश है जिसमें तिरासी पॉइंट सात परसेंट यूरेनियम के कण पाए गए हैं। और किसकी रिपोर्ट के अनुसार आप बताएँगे, संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार। किसकी, तो संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार ईरान में यूरेनियम के तिरासी पॉइंट सात परसेंट कण पाए गए हैं। किसके, यूरेनियम के। ठीक है, याद रखिएगा। तो एक बार फिर से बोलते हैं कि संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार ईरान में तिरासी पॉइंट सात परसेंट यूरेनियम के कण पाए गए हैं, याद रखिएगा।
आइए देखिए, एक ना एक महोत्सव से जरूर क्वेश्चन आएगा। अभी हमने आगे जो पिछली क्लास हमारी हुई उसमें भी हमने आपका एक महोत्सव से क्वेश्चन लिया था, इसमें भी हमने महोत्सव से क्वेश्चन लिया है। जो हमारा यह सेशन चलाया जा रहा है द डेली करंट अफेयर का बेहद ही महत्वपूर्ण सेशन है। आप इन सेशन को हर रोज़ अटेंड करिएगा, इनसे क्वेश्चन आपका अवश्य फंसेगा, इस बात की आप गारंटी लीजिएगा। देखिए क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ में, किस राज्य में पहला बोडोलैंड बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव शुरू हुआ है? आप बताइएगा किसमें। तो बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव असम में शुरू हुआ है। किसमें तो बताएंगे भैया, असम राज्य में बोडोलैंड ज्ञान महोत्सव शुरू हुआ है। याद रखिएगा कौन सा, तो बोडोलैंड ज्ञान महोत्सव, बोडोलैंड ज्ञान महोत्सव किसमें, तो असम में शुरू हुआ है। ठीक है, याद रखिएगा अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए अभी हाल ही में कौन सा राज्य है जहां पर बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव शुरू हुआ है, आप बताएंगे असम है। कौन सा? असम। और यहाँ से सीटेट में क्वेश्चन अवश्य ही पूछा जाता है, जो सीटेट या यूपी टेट शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उनमें यह प्रश्न अवश्य ही पूछा जाता है। और वो प्रश्न जो पूछा जाता है वो बताइए किससे संबंधित, वो घरों से संबंधित है और कितनी ऊंचाई पर और किसके असम में घर बनाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर दस में आपसे कहा गया है कि global system for mobile communication यानी कि जीएसएम एसोसिएशन द्वारा किस देश को गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड 2023 से सम्मानित किया है, तो भारत को। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भारत को अभी हाल ही में global system for mobile communication association के द्वारा कौन सा अवार्ड दिया गया है, आप बताएंगे गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड दिया गया है। या आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है यहाँ पे कि गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड किसे दिया गया है, तो आप बताएंगे भारत को दिया गया है। तो भारत को गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड 2023 से सम्मानित किया है। क्वेश्चन याद रखिएगा क्योंकि यह भारत को, भारत के विषय में संबंधित है, यहाँ पे भारत को एक अवार्ड प्राप्त हुआ है, इसलिए क्वेश्चन आपको जरूर पूछा जाएगा, कहीं ना कहीं अवश्य आपको यह क्वेश्चन छपा हुआ मिलेगा कि गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड किसे प्राप्त हुआ है, कौन से देश को प्राप्त हुआ है, आप बताएंगे भैया कि भारत को प्राप्त हुआ। और यह अवार्ड देता कौन है, आप बताएंगे कि global system for mobile communication यानी कि जीएसएम एसोसिएशन के द्वारा दिया जाता है। कौन सा अवार्ड दिया जाता है, तो गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड 2023 का गवर्नमेंट लीडरशिप अवार्ड किस देश को प्राप्त हुआ, आप बताएंगे भारत को प्राप्त हुआ है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर 11 के ऊपर चर्चा करते हैं। देखिए, एशियाई शतरंज महासंघ ने किसे प्लेयर ऑफ द ईयर के पुरस्कार से सम्मानित किया है? बताइएगा कि एशियाई जो शतरंज की महासंघ है उसने प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार किसे दिया है, तो आप बताएंगे कि doctor sorry D Gukesh, D Gukesh को प्लेयर ऑफ द ईयर एशियाई शतरंज महासंघ ने पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो एशियाई शतरंज महासंघ ने किसे प्लेयर ऑफ द ईयर दिया है, तो डी गुकेश को इस पुरस्कार से सम्मानित किया है। याद रखिएगा, यह क्वेश्चन आपको आ सकता है, खेलों से पुरस्कार से संबंधित है।
देखिए, करंट अफेयर के हर प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं, कुछ चुनिंदा प्रश्न होते हैं वो पूछे जाते हैं जो आपने पढ़े होते हैं, आप जो आपको कंफ्यूजन देने वाले प्रश्न होते हैं वो पूछे जाते हैं हमेशा, जो आपके टॉपिक से संबंधित होते हैं, जो आपके सिलेबस से संबंधित होता है, वह करंट अफेयर आपसे उस परीक्षा में पूछा जा सकता है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 12 है कि किस संस्था ने एनएसई को रुपए, एनएसई को रुपए डेनोमिनेटेड नाइमेक्स डब्ल्यूटीआई कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस के फ्यूचर और कॉन्ट्रैक्ट शुरू करने की अनुमति दी है। फ्यूचर्स जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट शुरू करने की अनुमति दी है, किसने दी है? तो बताएँगे सेबी वह संस्था होती है। याद रखिएगा, इतना महत्वपूर्ण है प्रश्न है नहीं है, अगर आप इसे काटना चाहें तो काट सकते हैं, बेकार प्रश्न है, रद्दी क्वालिटी का प्रश्न है। चलिए देखिएगा, जब आपकी सीईओ की बात आती है और सीईओ खासतौर से अगर भारतीय हो तो वो क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है महत्वपूर्ण, क्योंकि यहाँ पे भारतीय से संबंधित है इसलिए क्वेश्चन आपके लिए लिया गया है। बताइए कि गोदरेज इंडस्ट्री ने अपने रसायन व्यवसाय के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है? याद रखिएगा कि विशाल शर्मा, क्या नाम है? याद रखिएगा कि विशाल शर्मा अब क्या करेंगे, गोदरेज रसायन विभाग के सीईओ बना दिए गए हैं। किसके? तो विशाल शर्मा को गोदरेज रसायन व्यवसाय जो है वह जो यानी कि आप विभाग भी कह दीजिए, गोदरेज जो इनकी व्यवसाय है रसायन व्यवसाय उसके सीईओ बना दिए गए हैं। गोदरेज जो इंडस्ट्रीज़ है, बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज़ है, अब जो इसमें जो रसायन व्यवसाय है गोदरेज का, उसके सीईओ कौन है? आप बताएँगे भैया कि विशाल शर्मा है। कौन है? तो विशाल शर्मा है। तो विशाल शर्मा को गोदरेज इंडस्ट्रीज़ ने अपने रसायन व्यवसाय के सीईओ के रूप में नियुक्त किया है, याद रखिएगा। देखिएगा कि किस देश ने अपनी पहली डिजिटल जनगणना और आवास गणना की शुरुआत की है। क्वेश्चन बेहद महत्वपूर्ण है, सबसे इस सेशन का सबसे महत्वपूर्ण अगर कोई क्वेश्चन है तो ये है, क्योंकि ये आपके पड़ोसी संबंधित है और एक ऐसा पड़ोसी जो परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि आप इससे ऐसी चीज़ों की उम्मीद नहीं करते हैं। तो बताइए कौन है, तो किस देश ने हाल ही में अपनी डिजिटल जनगणना और आवास गणना की शुरुआत की? आप बताएँगे पाकिस्तान। यानी कि पाकिस्तान ने अभी हाल ही में डिजिटल जनगणना और आवास गणना की शुरुआत की। याद रखिएगा कि पाकिस्तान वह देश है जिसने अपनी पहली कौन सी पहली डिजिटल जनगणना और आवास गणना की शुरुआत करी है। कौन से देश ने? तो बताएँगे पाकिस्तान ने करी। और आज की क्लास का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। आज की क्लास में हमारे 15 क्वेश्चन थे, कल की क्लास में हमारे 20 थे। जो टॉप मोस्ट क्वेश्चन होते हैं वो हम आपके लिए उठाते हैं, करंट अफेयर से वो हम आपके लिए उठाते हैं। बेहद ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इस सेशन को पूरा देखिएगा। यदि आपको यह सेशन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। क्वेश्चन नंबर 15 है कि किस देश ने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए आईएसए के साथ समझौता किया है? तो वह देश बांग्लादेश है। देखिए आपने इस इन 15 क्वेश्चन में आपने हर प्रकार के क्वेश्चन देखे हैं, आपने इसमें महोत्सव से क्वेश्चन देखे हैं, आपने इसमें पुरस्कार से संबंधित क्वेश्चन देखे हैं, आपने इसमें युद्ध अभ्यास से संबंधित क्वेश्चन देखे हैं, आपने पड़ोसियों से संबंधित भी क्वेश्चन देखे हैं। क्योंकि इस प्रकार से जब आप कोई ssc का पेपर देते हैं, जब आप रेलवे का पेपर देते हो, इस प्रकार के प्रश्न आपसे भर भर के पूछे जाते हैं जो क्वेश्चन आते हैं इससे संबंधित तो वो बहुत ज़्यादा आते हैं। लेकिन जब आप शिक्षक भर्ती से संबंधित प्रश्न देखते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, आपको शिक्षा से संबंधित करंट अफेयर पूछी जाती है, अवार्ड से संबंधित करंट अफेयर पूछी जाती है, पुरस्कार से संबंधित करंट अफेयर पूछी जाती है, उसमें भी इन प्रश्नों का वेटेज बहुत ज़्यादा रहता है। इसलिए सभी के लिए यह करंट अफेयर या सेशन बेहद ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपसे कहा है किस देश ने सौर ऊर्जा के उपयोग के लिए बढ़ाने को के लिए आईएसए के साथ समझौता किया, वह देश बांग्लादेश आपका पड़ोसी। तो लास्ट के चौदह और पंद्रह हमारे दोनों पड़ोसियों से संबंधित थे, जो बांग्लादेश है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो आंसर हमारा बांग्लादेश है, यानी कि बांग्लादेश वह देश है जिसने सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ाने के लिए आईएसए के साथ समझौता किया है। आपको आप बताना है कि जो आईएसए इसका फुल फॉर्म क्या है। आईएसए का आपको फुल फॉर्म बताना है, कमेंट करके अवश्य बताएँ। यदि आपको सेशन पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अवश्य अपना फीडबैक दें और आगे की क्लासें आपके लिए आती रहेंगी हर रोज़ डेली करंट अफेयर की। आज की क्लास माफ़ करिएगा थोड़ी सी लेट हो गई है। और याद रखिएगा जो भी विद्यार्थी हमारे अन्य परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनके पास एक ज़रूरी सूचना है, आपके लिए कुछ देर में हम उपलब्ध कराएंगे। धन्यवाद।